नमस्कारम सद्गुरू, आप शाष्ट्रिय संगीत काफी सुनते हैं, क्या आपको लगता है कि इसमें किसी रोग को ठीक करने की शक्तियां है? पहले ये समझते हैं कि संगीत क्या है? संगीत ध्वनियों की एक तरह की व्यवस्ता है. अगर आप ध्वनियों को एक तरह से व्यवस्तित करते हैं, तो वो शोर बन जाएगा. अगर आप ध्वनियों को दूसरे तरीके से व्यवस्तित करते हैं, तो वो संगीत बन जाएगा. आज बहुत सारे शोर को संगीत माना जा रहा है. ठीक है? अगर आपको शास्त्रिय संगीत के बारे में कुछ पता है, तो आप देखेंगे कि शास्त्रिय संगीत के पीछे बहुत अधिक मात्रा में गणित शामिल है इसका एक धांचा होता है, एक गणिती ये धांचा बनाया जाता है जहां तक मेरी बात है, जब मैं किसी वाकई अच्छे गायक को गाते हुए देखता हूँ तो मेरे लिए उससे एक पूरी ज्यामिती उभर कर आती है तो एक तरह से आप ध्वनी के रूप में फिर से स्रिष्टी का निर्मान करने की कोशिश कर रहे हैं कोई संगीतकार कितनी गहराई से, उसमें वो कितना आगे जा सकता है ये कहा नहीं जा सकता लेकिन आप वही करने की कोशिश कर रहे हैं आप ज्यामितीय पैटर्स की खोज करने की कोशिश कर रहे हैं वो सभी जटिल पैटरंज जो स्रिष्टी के रूप में संभव हैं क्योंकि स्रिष्टी बस ध्वनियों का या स्पंदरों का एक जटिल मिश्रण है तो आप निश्चित रूप से जानते हैं शब्दों को छोड़ दीजे मेरा मतलब अगर भावनात्मक शब्द मौझूद हैं तो लोग उससे थोड़े भावख हो जाते हैं तो वो अलग बात है वे लोग उसे अर्थ दे रहे हैं बिना किसी शब्द के भी संगीत आंसू ला सकता है संगीत आनंद ला सकता है संगीत प्रेम ला सकता है संगीत लोगों में मूड, भावनाएं और अनुभव पैदा कर सकता है बस ध्वनी से ही शब्दों का इस्तमाल किये बिना शब्द यानि ये मानसिक पैटन है ध्वनी यानि ये अस्तित्व से जुड़ा पैटन है तो इसलिए ऐसा संगीत जिसमें शब्द नहीं होते बहुत महत्वपूर्ण है और ज्यादातर भारत ये संगीत काफी हद तक ध्वनी है यहाँ वहाँ कुछ शब्द होते हैं पर ज्यादातर ध्वनी क्योंकि ध्वनी एक अस्तित्वगत संरचना है शब्द किसी शब्द का अर्थ एक मानसिक संरचना है अगर मैं अगर मैं तमल में गीत गाता हूँ तो आपके लिए उसका कोई अर्थ नहीं है क्योंकि शायद आप वो भाषा नहीं समझते अगर आप किसी दूसरी भाषा में गाते हैं मैं नहीं जानता तो मेरे लिए उसके कोई माइने नहीं है क्योंकि मुझे मतलब नहीं समझ में आता लेकिन ध्वानी की प्रकृती ऐसी नहीं है अगर ध्वानी को एक विशेश जामिती में विवस्थित किया गया है तो इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि आप कौन है ये आपकी भावनाओं को नहीं चूता लेकिन ये आप जो हैं उसके अंतरतम को चू लेता है उस मौलिक तरीके से जिस तरह से ये स्रिष्टी यहां घटित हुई है तो ये जीवन को चूने की एक कोशिश है ये कोशिश है जीवन की नकल करने की एक अलग रूप में जो एक जबरदस्ट चीज है और क्या लोग इससे स्वस्त और ठीक हो जाएंगे बिल्कुल अगर आप सही पिछ को चू लें